गढ़वा जिले में जो घटना घटित हुई है वह चर्चा का विषय बनी हुई है। आखिर वह घटना क्यों चर्चा का विषय बनी हुई है, इस बाबत आपको हम बताएं कि एक युवक का पिछले चार पाँच दिनों से एक सांप पीछा कर रहा था। अंततः वह अपने मकसद में कामयाब हुआ। उसने युवक को काट डाला, जिससे उसकी मौत हो गई। आपको बताएं कि यह घटना रमकंडा थाना क्षेत्र के रक्सी गांव का है, जहां पर 35 वर्षीय लालमुनि भुइयां की मौत उस सांप के काटने से हुई है। घटना के विषय में बताया जाता है कि उसके घर के समीप ही एक सांप को मारने का प्रयास किया गया था। सांप नहीं मर सका और वह भाग गया था। लोग यह समझे कि बात आई गई वाली हो गई, सांप भाग भाग कर गया यहाँ से, फिर लौट कर नहीं आएगा। लेकिन लोग बताते हैं कि वह पिछले चार दिनों से घर के आसपास ही देखा जाता था। लोग मारने का प्रयास करते थे लेकिन भाग भाग जाता था। कल की बात है, लालमुनि भैया अपने घर में ही कोई कागजात खोज रहा था, यानी घर में ही काम कर रहा था। इसी दौरान वह सांप वहां पहुंचता है और उसे काट देता है। आनन फानन में लोग उसे लेकर मेदिनीनगर जाते हैं, पड़ोसी जिला पलामू, जहां पर डॉक्टरों द्वारा उसे मृत घोषित कर, कर दिया जाता है। कहें कि उसी सांप के काटने से उसकी मौत हो गई। अब यह बात निश्चित रूप से चर्चा का विषय बनी हुई है कि सांप को मारने का प्रयास किया गया था, सांप भाग निकला था और बार बार वह पीछा कर रहा था, घर के आसपास देखा जाता था। अब आखिरकार वह अपने मंसूबे में कामयाब हुआ और वह उसी वक्त को काटा जिससे उसकी मौत हो गई। अमूमन ऐसी कहानी भी हम आप सुनते आए हैं कि जब जोड़े में कोई सांप होते हैं, अगर आप किसी एक सांप को मार दें तो वह बदला लेता है। ठीक वैसी ही घटना घटित हुई। यह भले यह जोड़े में नहीं था, अकेला ही था, इसे मारने का प्रयास किया गया था, वो मारा नहीं जा सका और वह जो उसका इरादा था, आप भले उसे मारने में कामयाब नहीं हो सके, लेकिन वह अपने मंसूबे में कामयाब हो गया। वह काटा जिससे उसकी मौत हो गई। इसकी सूचना जब प्रशासन को मिली तो पुलिस मौके पर पहुंची और उसके शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम हेतु गढ़वा भेज दी है।
लेकिन उधर इस बाबत जब वीडियो से पूछा गया तो वीडियो रामजी वर्मा ने बताया कि कागजी प्रक्रिया जो है पूरी करने के बाद मृतक के परिजनों को आपदा प्रबंधन मद से चार लाख रुपए दिए जाएंगे, इसकी बात बीडीओ ने कही है। जब इस बात की सूचना मिली थी, जो प्रशासन के अधिकारी वहां पहुंचे थे, कौन कौन पहुंचे थे इस बाबत हम आपको बताएं तो थाना प्रभारी जो थे त्रिलोचन तामसोय पहुंचे थे वहां, प्रशिक्षु दरोगा हित नारायण महतो, विक्की कुमार, मुखिया पति संजय यादव, नंदलाल केसरी, महेंद्र केसरी, अनिल भुइयां सहित कई लोग वहां पर मौजूद थे। साथ ही गांव के लोग थे। घर में तो मातम छाया ही हुआ है, लोग चित्कार कर रहे हैं घरों में, एक युवक की मौत हो गई है, अब इस तरह मौत हुई है। और साथ ही साथ पूरे इलाके में इस मौत की चर्चा हो रही है, इस घटना की चर्चा हो रही है कि एक सांप ने चार दिनों से पीछा किया और पांचवें दिन काटा, जिससे वह युवक की मौत हो गई।